जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. आज के सेशन का हमारा topic top five fighter jets of Indian Air Force रहने वाला है। हम सभी जानते हैं कि भारतीय वायुसेना विश्व की तीसरी सबसे बड़ी और सबसे ताकतवर वायुसेनाओं में से एक है और Indian Air Force भारत के एरियल बॉर्डर को सिक्योर करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के Fighter Jets का यूज किया करती है। तो ये Fighter Jets क्या हैं, इनकी स्पेसिफिकेशंस क्या हैं, इसके बारे में आज के इस क्लास में हम फुल डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं आज के सेशन की। सबसे पहले हमारे लिस्ट में आता है राफेल aircraft. राफेल एक twin engine combat fighter aircraft है जिसको फ्रांस की डसॉल्ट एविएशन कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और ये राफेल फाइटर aircraft किसी भी तरीके के शॉर्ट और लॉन्ग रेंज मिशन के लिए पूरी तरीके से लिए एप्लीकेबल है और अभी हमारे Indian Air Force में टोटल 36 ऐसे राफेल Fighter Jets सर्विस में हैं। एक स्क्वाड्रन में टोटल 18 आपके Fighter Jets आते हैं। तो इस प्रकार से हमारे पास टोटल 2 स्क्वाड्रन्स हैं राफेल aircraft की। इस राफेल aircraft को हम maritime attack, reconnaissance, high precision strike और न्यूक्लियर स्ट्राइक्स के लिए भी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम इसके जनरेशन की बात करें तो ये एक 4.5 जनरेशन का aircraft है जिसमें अलग-अलग तरीके के सबसे सोफिस्टिकेटेड सेंसर्स और वेपन्स लगे हुए हैं और ट्विन इंजन जनरेशन इंजन्स और 4.5 जनरेशन aircraft होने के साथ इसमें आपका न्यूक्लियर अटैक्स की कैपेबिलिटी भी है और इसमें आपका beyond visual range air to air missile, जिसको हम बी वी रैम कहते हैं, उसकी रेंज आपकी 150 किलोमीटर रहती है। तो इस प्रकार के घातक मिसाइलों से ये राफेल aircraft लैस है। अगर हम इसके टेक्निकल एस्पेक्ट पर जाएं तो देखिए इसकी top speed 1912 kilometre per hour, range 3700 kilometre, weight 9979 kilogram, length 15 metre, wing span 11 metre, manufacture company France की डेफसॉल्ट एविएशन और इसमें टर्बोफैन और आपका स्किमा एम एट एट का इंजन लगा हुआ है। साथ ही साथ राफेल aircraft आसानी से अपने इस नोजल पॉइंट के जरिए एयर टू एयर रिफ्यूलिंग करने में सक्षम है। तो हमारे लिस्ट में सबसे पहला आपका राफेल aircraft था। अब बढ़ते हैं दूसरे पर। तो दूसरा भी आपका फ्रांस का ही डेसॉल्ट एविएशन कंपनी के द्वारा बनाया जाने वाला aircraft है जिसका नाम है मिराज 2000। ये एक तरीके का multi role combat fighter jet है जिसको फ्रांस ने 1984 में डेवलप किया था और इसको वर्ल्ड की तमाम कंट्रीज के द्वारा यूज किया जाता है, जिनमें Abu Dhabi, Egypt, Greece, India, Peru, Qatar, Taiwan और यूएई शामिल है। अगर हम इसकी रेस स्पीड देखें, ओके, तो ये आपका 285 मीटर पर सेकंड की है, यानी कि आपका ये एलिवेशन अल्टीट्यूड हाइट 285 मीटर पर सेकंड लेता है। Top speed 2336 kilometre per hour, range इसकी 1550 kilometre, manufacturer company Dassault Aviation. पहली फ्लाइट इसने 1978 टेंथ मार्च को ली थी और इसमें भी टर्बोफैन का इंजन लगा हुआ है। बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक में, एयर स्ट्राइक में Indian Air Force ने इसी मिराज 2000 aircraft का यूज किया हुआ था। नेक्स्ट हमारा है रशिया का सुखोई 30 एम के आई, जिसको हम सू 30 भी कहते हैं। भारतीय वायुसेना का ये ब्रह्मास्त्र माना जाता है, किस, क्योंकि इसमें हम ब्रह्मोस मिसाइल को भी इसमें हम लगाते हैं और जब भी ब्रह्मोस मिसाइल का एयर टू एयर वर्जन इसमें लगाया जाता है तो इसकी रेंज बढ़कर 400 किलोमीटर तक की हो जाती है। और रशिया के द्वारा इस फोर्थ जनरेशन aircraft को मैन्युफैक्चर किया जाता है और Indian Air Force में लगभग 276 ऐसे Fighter Jets शामिल हैं, जिसकी टॉप स्पीड 2120 kilometre per hour, range 3000 kilometre, weight 18,400 kilogram, length 22 metre, engine इसमें सैटर्न ए एल थर्टी वन का लगा है और मैन्युफैक्चर कंपनी सुखोई और एच ए एल है। यानी कि इसका जो एम आर ओ का ऑपरेशन होता है, मेंटेनेंस, रिपेयरिंग, ओवरहॉलिंग का, वो भारतीय कंपनी एच ए एल के द्वारा भारत में ही किया जाता है। अगला हमारा है तेजस। तो तेजस आपका एक लाइट कॉम्बैट aircraft है जिसको भारत की कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा डेवलप किया जाता है। तो सबसे पहली बार जुलाई 2016 में Indian Air Force ने अपना पहला Tejas single seat single engine light weighted high agility supersonic aircraft अपने स्क्वाड्रन में इंडक्ट किया था और इसकी स्पीड आपकी मैक 1.4 की है। मैक नंबर हम सभी जानते हैं कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट जिसकी speed more than speed of sound हो तो उसको हम 1 मैक कहा करते हैं। तो स्पीड से, साउंड ऑफ स्पीड से लगभग 1.5 गुना तेजी चलने वाला ये aircraft है जिसको डीआरडीओ की एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के द्वारा डिजाइन किया गया है और एच ए एल इसकी प्राइम मैन्युफैक्चरर कंपनी है। अगर हम इसकी स्पेसिफिकेशंस देखें तो top speed 2205 kilometre per hour, range 3000 kilometre, weight 6500 kilogram, manufacturer company H A L. पहली फ्लाइट 2001 में इसने ली थी, 1980 का ये प्रोजेक्ट है और अब एल सी ए तेजस के मार्क वन ए प्रोजेक्ट पर तेजी से काम चल भी रहा है और Indian Air Force ने एच ए एल को टोटल 83 aircraft को बनाने की अपने तरफ से प्रोक्योरमेंट की मंजूरी दी है, जिससे कि वो अपने Indian Air Force में मिग 21 फाइटर aircraft को रिप्लेस करके इस टाइप के aircraft को इंडक्ट कर सके। इंजन इसमें टर्बोफैन और जनरल इलेक्ट्रिक एफ फोर जीरो फोर लगा हुआ है। और लास्ट में हमारे इस सेशन का जो फिफ्थ फाइटर aircraft है उसका नाम है मिग 21 बाइसन। तो आपको याद होगा 2019 में बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक के बाद जो अभिनंदन वर्धमान थे उनके द्वारा इसी aircraft से पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान को गिराया गया था और Indian Air Force ने इस टाइप के aircraft का इस्तेमाल 1999 में करगिल वॉर में भी बेखूबी किया था और ये एक बेहतरीन aircraft है रशिया का, लेकिन अब इसको तेजी से हम क्या कर रहे हैं, रिटायर कर रहे हैं और 2025 तक जितने भी अदर आपके मिग 21 बाइसन के aircraft बचे हैं उनको रिटायर कर दिया जाएगा। लेकिन अभी भी ये सर्विस में है और भारतीय वायुसेना में ये अपनी भूमिका निभा रहे हैं। अगर हम इसकी स्पेसिफिकेशंस देखें तो इसकी टॉप स्पीड 2229 kilometre per hour, range 644 kilometre, wing span 7.15 metre, length 16 metre, weight 5200 kilogram और मैन्युफैक्चर कंपनी इसकी मिकोयान है। तो यहाँ से अपने Indian Air Force के टॉप 5 aircraft को कवर किया है। आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट्स अपने एसएसबी इंटरव्यू और अपने रिटन कोर्सेज की प्रिपरेशन करने के लिए SSBCrackExams के इन सभी कोर्सेज में इनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं, जहां पर आपको सभी कोर्सेज के full fledge bundles, test series दिए जाते हैं, लाइव क्लासेस भी चलाई जा रही हैं और आप इस वॉरियर 10 कोड का यूज करें जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिलता जाएगा और आप घर बैठे बेहतरीन तरीके से हमारे कोर्सेज में जुड़कर अपनी तैयारी कर पाएंगे। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।